हेलो दोस्तों नमस्कार आप सभी कस्वागे थे टार्गेट क्लासेज विधरी सर में इस वीडियो में फिजकल एज कैसे रिलेटेट कुछ मोश्ट इंपॉर्डन कोईशन डिसकस करेंगे जो आगामी TGT और PGT के एक्जाम्स के लिए बहुत उपयोगी होंगे और जो लोग हमाई चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रस कर दें जिससे किसी भी नए वीडियो का नोडिफिकेशन आप लोग को समय से मिल सके तो शुरू करते हैं आज का फर्स्ट कोईशन दिया है मनो वेज्ञानिक आनि साइकोलोजिकल परिच्छन की वै मापना था या दिया परिच्छन आकड़े देता है जो इस्थिर हो तो 51 का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा C आप्शन एक परिच्छन मापता है जिस उद्देश के लिए मापना था नेक्स्ट कोईच्चन देखते हैं 52 एक सेट प्रसनों का भरा जाता है और पूछा जाता है साचात करता द्वारा आमने सामने के इस्थित में अनिबेक्त के साथ इसको कहा जाता है इसको क्या कहा जाता है एक अंसूची एक चेकलिस्ट एक प्रसनावली या एक मत राय तो इसको जो बोला जाता है इसको क्या कहा जाता है एक चेकलिस्ट कहा जात तो 53 जब अलफा इसतर क्या होता है घटता है फिफ्टी फोर नंबर देखते नमोने का परिणाम क्या होता है अधिक सटीक्ता एक्विरेसी कम लागत और आइटम मद बाहिरी चुरोपन नियंत्र या उच परिशुदता तो यहां पर राइट आंसर 54 नंबर का रिलेट करेगा आपका B-Option के साथ में कम लागत है नहीं और आइटम मद हो जाएगा यानि B-Option राइट हो जाएगा और चैनल पर नएओ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा वीडियो पसंद रहे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ठेवरी सोथ का पहलू है जो नहीं करती क्या नहीं क करता है व्याख्या जो विशिष्ट घटना जो अधिक्तम संभावनाव परसुदता तो यहां पर जो राइट आंसर निकल जाएगा B-A-B-C तीन आप्शन में से कौन से राइट हो जाएगा B-Option से हो जाएगा तथ्यों का वरणों संबंद जो मजबूत है नेक्स्ट कोई प्रसंग कांटेस्ट में मानी जाती है और सी तक्नीकी पहलों को समझने में जो सोध में प्रयोग होते है या डी दिया और लोकन को बनाने में और अभिलेक रिकार्ड निरधारित करना तो यहां पर जो राइट आंसर हो जाएगा बहुत अच्छा इसका राइट आंसर डी अप्सन हो जाएगा और नोट्स के लिए आपको कॉंटेक्ट कर सकते हैं 9621-819209 यह नोट्स आपको PDF के रूप में मिलेंगे जिसमें MCQ and one-liners questions 10,000 questions लिए गए हैं और यह नोट्स सिर्फ और 500 रुपीज इसका प्राइस रखा गया 500 रुपीज में यह नोट्स अवलेबल क आनुमानिक साब्य की विशगें या नोट्स देखते हैं कौन से पडरीच्छन का प्रियोक किया जाता है परियोक्त किया जाता है जो परिणाम हते हैं उनकी वैक्ष्या में पैरामेट्रिक परिछण गैर पैरामेट्रिक परिछण ए भी दूनों या कोई भी नहीं तो यहाँ पे राइट आंसर 58 का जो चला जाएगा आपका पैरामेट्रिक परिछण हो जाएगा sampling नमूने में उपरोग दोनों में उपरोग कोई भी नहीं तो यहां पी भी right answer आपका relate करेगा A और B दोनों यानि right answer जो हो जाएगा C option के साथ चला जाएगा C option साही हो जाएगा उपरोग दोनों next question देखते हैं बहुत अच्छा question है यह question पूछा हुगा question है और यह पूछा भी जाता है exam में अकसर T परिच्छण में जब दो गुरुपों में एक जनसंख्या और दो जनसंख्या से अलग sample आते हैं तब यह परिच्छण प्रिच्छण प्रिच्छण के लिए होता है A option यहां पर relate कर जाएगा A option साही होगा 61 number question देखते हैं सोध अनुसंधान है जो सोध अनुसंधान वो क्या होता है बार बार खोज करना किसी समस्या के समाधान की खोज करना एक वेज्ञानिक तरीके से कारी करना कारी करना यह नहीं खोजने के लिए किसी समस्या कि सच्चाई या उप्रोक्त कोई भी ने तो 61 का ज संख्यात्मक्योंगता पहलूत है इसमें किसको ब्यक्त नहीं किया या सामाजी काथिक अवस्था यानि हालत को ब्यवाई कर सकता है है ब्यावसाइक रवया तो 63 जो रिलेट कर जाएगा पसी आपसन हो जाएगा संख्यात्मक योगिता हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं अंसंदान करता क्या आवस्य गुड़ होते हैं निस्वल्क जांच का उत्साइन जो सालोकन निच्छन और सबूत पर भरोसा ज्यान का ब्योस्थापन या अनुमान लगाना या उपरोग सभी तो 64 यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा एबी सी यहाँ उपरोग सभी के साथ में चला जाएगा और जिसमें भी इसके पहले की वीडियोज नहीं देखिए हो सारी वीडियोज का लिंक प्लेलिस्ट में दिया हुए वहां से आप लोग देख सकते हैं साथ में डिस्क्रप्शन में भी लिंक दे दिया जाएगा वहां सब आप लोग देख लिज Joining और चैनल पर नहीं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिएगा 9621819209 यह वाट्सप नमबर जिसको भी फिजकल एज़केसन के गुरूप से आड होना तो इस पर मैसेज कर देगा और साथ में नोर्स के लिए जिसको भी नोर्स चाहिए होंगे 500 रुपीज जिसका चार्ज रखा गया 500 रुपीज का पेमेंट करके आप लोगो नोर्स PDF के रूप में प्राप्त कर सकते जिसमें 10,000 का समावेस किया गया वन लाइनर साइन बहु भी पलक्री क्वेशन याने MCQ के टाइप में क्वेशन दिया जा रहे है जो आपके एक्जाम्स के लिए बहुत हैल्फुल हूँगे क्वेशन नमर्स 65 देखते हैं दियेगे बित्रण यानि डिस्टिब्यूशन में X इक्वल 20 दिया 5 वल 16 नमर्स 65 दिया वह तो गुडान के भिनता कोफिसियंट वेरियेशन होगा इसको आप लोग निकाल लीजिएगा इसका राइट आंसर आपको हम बता देते हैं बी आप्सन हो जाएगा आंसर आप लोग निकाल लीजिएगा फर्मूले से नेक्स कोईशन देखते हैं एक कोईशन और दिया हो इसी तरीके का एक साधार बित्र में 100 प्रतिसात आपजर्वेशन टिपणियों को निम्रिकित में से किसके दोरा पूरा किया जाता है तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए आपसन इसका भी आप लोग सलूशन कर लीजिएगा तो यहाँ पर राइट आंसर इसका भता जाता है 67 का 93 हो जाएगा आप लोग इसको सॉलूशन सॉल्व करके निकाल लीजिएगा 68 तंबर सोध करने की प्रक्रिया में परकल्पना के सूत्री करण यानि फार्मुलेशन के बाद आता है क्या आता है उद्योस्वा का विवरन यानि वरन डाटा आंकडों का विशलेशन है सोध के उपकरन या साधन का चैन आंकडों को संगरा यानि कठा करना तो यहाँ पे जो आता है यह आता है आप सोध के उपकरान यानि साधन का चयान आता है यानि C option यहाँ पे relate कर जाएगा C option सही हो जाएगा आप YouTube पे जैसे ही target classes भी धरी सा सर्च करेंगे तो वहाँ पे आप playlist के option में जाएगा वहाँ पे भी आपको सारी वीडियो मिल जाएगे एक सोध पेपर वह संचित रिपोर्ट होती ही सोध कार की जो आधारित होती है किस पर आधारित के वल प्राथमिक डेटा आकड़ों पर केवल सेकेंडरी साहीड डेटा पर ए और भी दोनों यहाँ पर राइट आंसर 69 कर रिल स्ञासिक नहीं एकाँ हूं साथ साक नहिए सौध की समस्या के लिए या सोध के लिए सोधन योगी हो यह माहत्तपोर्ट या नए ज्यान कर नित्मकरता उंगता हो या फिर यह फिर यह सेवंटीवरी विल्दिंग के साथ में या थेयोरी विलडिंग तक ले जाता रिए। असत्य सिद्ध कर सकते हैं या तो सिर्फ एक टूल यानि कि यह क्या होते हैं एक साधन होते हैं इसी option सही होगा question number next देखते हैं 72 number दिया हुए किसने कहा है कि सांख्यांक की आंकडों को समझा जाता है एक counting गरना का विज्ञान है तो यह किसने कहा यह कथन किसका यह बताना है आपको बोगली गैल्टान इस्टेफिंग इस्टेफिंग किंग या फिर आरे फिसर तो यह जो कहा गया है यह बोगली के द्वारा कहा गया ए आप्सन डिलेट करेगा question number 73 देखते हैं ज्यादा तक ज्याचों में किस पर भरोसा रखा जाता है यानि किस पर ज्याचे होती उसमें किस पर भरोसा रखा जाता है प्रात्मिक डेटा दुतियक डेटा A और B दोनों और D आप्सन दिया हो प्रोक में से कोई भी दे तो 73 का जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर secondary डेटा यानि दुतियक डेटा हो जाएगा राइट आंसर B आप्सन के साथ चला जाएगा नेक्स्ट कोईशन देखते हैं 74 अगर वीडियो फास्ट लग रही होगी तो आप लोग कमेंट करके आवस से बताईएगा योगकि इस समय हम वीडियो को कल से थोड़ा सा स्लो परहाना सुरू कर दिये हैं एक प्रस्ण वाली में कितनी मात्रा में प्रस्ण होने चाहिए पांच पंद्रा बीस या सर्वेचर के उद्देश को ध्यान में रखकर जितने चोटे कम संबह हो नेक्स्ट कोईशन 75 जो दिया बहुत ही इंपॉर्डन कोईशन है और नोट्स के लिए आप लोग कॉंटक कर सकते हैं यह हमारा वाटसप नंबर है इस पर आप लोग फिजकल एच प्रस्ट के ग्रूप से भी एड़ हो सकते हैं और साथ में 500 रुपीज का पेमेंट करके आप नोट्स पीडियाफ के रूप में प्राप्त कर सकते हैं जिसमें राइट आंसर देख लेते हैं क्या हो जाएगा यहां पर राइट आंसर प्रात्मिक डेटा की क्या विश्वसनिता होती है हमेशा अधिक विश्वसनी होता है सेकेंडरी डेटा के मुकाबले कम विश्वसनी होता है सेकेंडरी डेटा का मुकाबले और यह फिस सावधानी प पर निर्वार करते हैं जिसके आधार पर क्या होता है डेटा जुटाया गया है तो राइट आंसर सी आप्शन हो जाएगा यहां पर वीडियो पसंद लाइक कर दिएगा साथ में अपने पांच दोस्तों के साथ में वीडियो को सेर भी कर दीजिएगा जिससे सभी को इसका ला कौन इस्थती आउसाथ है अंकगर्ट अर्थमेटिक मीडियन जियोमेट्रिक मद्या क्या हार्मोनिक मद्यक तो 76 जो रिलेट करेगा मीडियो से रिलेट करेगा बी आप्शन हो जाएगा 77 पूर्ण विचलन यानि डियावियेशन वस्तुओं का जोड योग नियूंतम होता किसमें मीडियन, मोड, जियोमेट्रिक मद्यक या हार्मोनिक मद्यक मद्यक तो 77 यह हो जाएगा आपका मीडियन हो जाएगा रिलेट करेगा 78 नमबर देखते हैं निमलिखित बैसे कौन संबंदित नहीं है टी परिछण की सम्वेशन सिलता को बढ़ाने में कौन संबंदित नहीं है सोर के इस्तर को घटाने से नमूने का आकार बढ़ाने से मापन की विस्वेशनियता बढ़ाने से अप्रोक सभी से तो यहां पर हो जाएगा आपका मापन की विस्वेशनियता बढ़ाने से राइट आंसर हो जाएगा C option question number 79 देखते हैं यहां पर क्या होगा right answer इसकी वज़े से परिकल्पना से प्रयोगात्मक जोड़ तोड़ यानि manipulation से विस्वेशनियता बीच में अंतर स्याफी परिचालग यानि operational परिभासा तो यह किसकी वज़े से होता है आपका B option प्रयोगात्मक जोड़ तोड़ यानि manipulation से right answer रिलेट कर जाएगा आपका B option next question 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 number 80 देखते हैं दिया हुआ है आपका एक मिनट एक प्रयोग में आश्री यानि निर्मर वैरियेबल चर होते हैं कौन से होते हैं माना के standard प्रदान करते हैं जिससे group के अंतर को मापा जाता प्रयोग के पहलू होते हैं जो अनियंत्री तो जोड़ तोड़ करते हैं प्रयोग करता के द्वारा होता है next question देखते हैं 81 नंबर किस बात का ध्यान रखना चाहिए secondary data का प्रयोग करते हैं बिस्वस निये प्रयात उदेश हांत में होना चाहिए प्रत्रनिदित करते हैं उप्रोक्त सभी 81 विस्वस निये भी होना चाहिए प्रयात उदेश भी होना चाहिए प्रतनिदित करते हैं, right answer D option यहाँ पर सही हो जाएगा, question number 82 देखते हैं, अत्यन्त अउलोकन से कौन सा अउसा सर्वाधिक प्रभावित होता है, तो अत्यन्त अउलोकन से कौन सा अउसा सर्वाधिक प्रभावित होता है, median, mode, अंकरगरी, geometric, मत देखते हैं, मूल, या सबसे अधिक बिचलित मूल, अधिक से अधिक बार बार होने वाला मूल, या प्रत्लिक करता है कुल आवरत, frequency को अधिक तथा, mode क्या होता है, mean, median, mode, अब इसमें mode होता, जो सबसे अधिक बीच का more जो होता, ये mode होता है, माध माधी का बहुलग जिसको बोलते हैं उसी में मौड बोलते हैं बहुलग को संबंधित अध्यान के सर्वेचर का मुख देश क्या है जो संबंधित अध्यान है उसके सर्वेचर का मुख देश क्या है duplication यानि प्रतिलिप से बचने के लिए आक्रमर करने की विधियों को जानना या जानना की क्या पहले से पता है या विधियों में अंतरद्रश्ट रखना तो 84 यहाँ पर रिलेट कर जाएगा आपकर डुप्लिकेशन यानि प्रिप्लिप से बचने के लिए राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर A option Next question देखते हैं 85 number किस आधार पर सोध भी का चेहन किया जाता है किस आधार पर किसका चेहन किया जाता है यह सोध के उद्देश से नियंतर के प्रकार से डाटा के उस्तरोश से अप्रोग सभी तो यह सोध के उद्देश से नियंतर के प्रकार से डाटा के उस्तरोश से याणि hypothesis को सउथ hypothesis को सफ़िकार करने की सम्भावना se--" राइट आंसर हो जाएगा आपका भी ऑप्सन हो जाएगा आप लोग एक बार चैनल पर विजिट करके questions अवस देखेगे कि आपके लेबल के जो TGT और PGT के exam जो होते LT grade का हो चाहे तो आपका TGT का हो चाहे तो DTSP हो चाहे तो NBS का हो चाहे KBS का हो इस लेबल के सारे questions आपको दिये जा रहे इसी तरीकी questions आपके exams में पूछे जाते हैं next question 87 number एक नमूना यानि sample किसका प्रतनिद्रित करता है किसका प्रतनिद्रित करता है दरसाइब भीड जनसंख्या उप्रोग कोई भी नितो तो यह जो प्रतनिद्रित करता है किसका करता है यह जनसंख्या का करता है राइट आंसर हो जाएगा C option 88 नमूना प्रक्रिया की क्या हा नी होती है तो 88 हो जाएगा प्च्छपात की संभावना या बी आपसन के साथ चला जाएगा 89 नंबर इसे के साथ देखते हैं क्रम रहित या नमूने सेंप्लिंग का क्या लाब है यह चैप्टर आपको बहुत अच्छा है अनुसंद्धान कारव प्रणाली से रिलेटेड है यह तुटियों गलतियों से मुथ होता है वर्गी क्राव में या पच्छपात अच्छत से मुथ होता है या उप्योग करने के लिए आसान है या अगर इकाई या ब्यापक रूप से फैली या थितर बितर है तो सैंपल नमूने का चैन करना संभव हो जाता है तो राइट आंसर 89 का राइट आंसर हो जाएगा डी आप्शन बहुत अच्छे बहुत अच्छा कोईशन है अगर इकाई या ब्यापक रूप से फैली या थितर बित तो यहां पर 90 नमबर का राइट आंसर हो जाएगा, स्कोर की सीमा हो जाएगा, C option के साथ में आंसर चला जाएगा, 9621-819209 यह WhatsApp नमबर, इस पर आप लोग फिचका लेश्कासन के गुरूप से एड़ हो सकते हैं, साथ में, नोट्स के लिए आप लोग जिसको भी नोट्स चाहिए हो, कि 500 रुपेज का पेमेंट रखा गया, उसको पेमेंट करके आप लोग नोट्स प्राक्त कर सकते हैं, इधर आप लोग पेमेंट करेंगे, समस्या की अज्यानता, बहुत सारी समस्या है, प्रसिचल की कमियनी समस्या को पहचानने में, उप्रोक्त कोई भी नोट्स प्रसिचल की अज्यानता रिलेट कर जाएगा, यह आप्सन सही हो जाएगा, यहापर नेक्स्ट कोईशन 93 नमबर देखते हैं, नल यानि प्रडिक्शन, विसलेशन, डिलेक्स्रेशन, गोसरा प्रस नहें, किस चेज के परिकल्पना का रूप, परिकल्पना का टाइप या प्रकार, वैरियेशन्स यानि विताओं का रूप या उप्रोक कोई भी ने, तो यह हो जाएगा, यहापर परिकल्पना का रूप हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, A option most important question 93 number का आप लोग screenshot ले लीजिएगा इसका right answer A हो जाएगा इसका screenshot ले लीजिए बहुत अच्छा question है बहुत important question है 94 एक सोद की परिकलपन है याई साधानते नल परिकलपना में बदल जाती है नल hypothesis में बदल जाती है कौन सा होगा इसका परिच्छन नहीं किया जा सकता है तो यहां पर right answer हो जाएगा B option इसका परिच्छन नहीं किया जा सकता है साधान की यानी B option 95 number देखती है या क्यों आवसे कि एक सोद की परिकलपना को नल परिकलपना में बदल जाती है क्योकि या संबंधनों संबंधनों को प्रदर्सित नहीं करती जो सोतंत और निर्भर वैरियेबल के बीच में होते यह एक वैज्ञानिक स्टेटमेंट बयान नहीं है इसका सांख्यांग की तरीके से परिच्छर नहीं हो सकता यह एक बहुत ही साधान स्टेटमेंट है और यह इसपस्ट रूप से सो नहीं कर रहे हैं चुने हुए नमूने से क्या लाग होते हैं योकि एक्जाम का इस तर अब फोड़ा स्टैंडर हो गया कोईशन भी स्टैंडर पूछे जाते हैं अगर आप लोग जितने भी कोईशन पढ़ेंगों उतने ही आपके लिए कम होंगे बस एक चीज़ ध्यान र जाते हैं उससे रिलेटेट कहीं से भी पूचा जाएगा तो आप उस कोईशन को सॉल्व कर ले जाएंगे चुने हुए नमूने से क्या लाब होते हैं समय की बचत में पैसे की बचत होती अधिक सचाई का ज्यान होता है यह उप्रोक्त सभी तो 96 का राइट आट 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 स सभी तो इसकी जो विशेष्टाएं होती है इस प्रश्टता भी होती है इस्थिरता भी होती है लचीलापन भी होती यानि राइट आंसर हो जागे हैं पर डिया उप्रोक्त सभी नमूने सैंपल के चैन की बिद कौन सी है तो सैंपल के चैन की बिद कौन सी व्यवस्थित न नमूने इस्ट्रिफ फेर्ट विभिन मल्टिपन नमूने अप्रोक्त सब्सभी तो 98 यहां पर रिलेट कर जाएगा डी आपसे नहीं उप्रोक्त सभी हो जाएगा राइट आंसर 99 नमबर देखते हैं एक परिछर में विश्वसनेता दिखाती है किस चीज को थोड़ा सा छोट इसका राइट आंसर हो जाएगा बहुत अच्छा कोईशन और आज के यह लाश्ट कोईशन देखते हैं 100 नमबर का दिया हुए निम्र लिखित में से कौन एक नमूने के आकार को निर्धारित नहीं करता है जनसंख्या की प्रक्रति नमूने की डिजाइन का प्रकार परसु इस नमबर से जुड़ सकता है और साथ में नोट्स के लिए आप लोग को 500 रुपी चार्ज रखा गया 500 रुपी का पेमेंट करके आप लोग नोट्स प्राप्त कर सकते हैं जिसमें 10,000 कोईशन होंगे जिसमें 10,000 कोईशन MCQ & 1-9 के रूप में होंगे जो वन लाइनर कोईशन सापको इसलिए दिये जाने जो एक्जाम के टाइम पर रिविजन करने में हैलफुल होंगे और वीडियो पसंद रहें वीडियो को लाइक कर दीजाग चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजाग और एक बार सारे कोईशन जो जितनी भी इस नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार